नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल GK plus में। आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे प्रसिद्ध साहित्यकार harivansh rai bachchan की पत्नी और सदी के महानायक अमिताभ बच्चन की माताजी तेजी बच्चन के बारे में। आइए जानते हैं उनके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। पंजाबी परिवार में जन्मी तेजी बच्चन का नाम तेजी सूरी था। तेजी बच्चन का परिवार अब भी पाकिस्तान में रहता है। तेजी बच्चन harivansh rai bachchan की दूसरी पत्नी थी। पहली पत्नी की मौत के बाद इन दोनों ने प्रेम विवाह किया था। harivansh rai bachchan की तरह उनकी पत्नी तेजी बच्चन भी भगवान राम और हनुमान जी की परम भक्त थी। एक अभिनेत्री होने के साथ साथ तेजी बच्चन एक गायिका भी थी। उन्होंने कई बार मंच पर अपनी कला का जौहर भी दिखाया था, जो शादी के बाद तक जारी रहा था। एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में उनकी मुलाकात पंडित जवाहरलाल नेहरू से अक्सर हो जाया करती थी और तेजी ने अपने पति को भी नेहरू जी से मिलवाया था। उस जमाने में harivansh rai bachchan और तेजी बच्चन की जोड़ी इंडिया की सबसे चर्चित और लोकप्रिय जोड़ी मानी जाती थी। जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी तेजी बच्चन के बेहद करीब माने जाते थे। क्या आप जानते हैं कि सोनिया गांधी जब शादी के बाद भारत आई थी तो उनकी सास यानी कि इंदिरा गांधी ने उन्हें भारतीय संस्कारों और परंपराओं को समझने के लिए तेजी बच्चन के पास भेजा था। यहाँ तक कि सोनिया गांधी को साड़ी पहनाना भी तेजी बच्चन ने ही सिखाया था। तेजी बच्चन और नेहरू परिवार से उनका रिश्ता हमेशा विवादों में रहा है। ये थे तेजी बच्चन के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। I hope आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको आगे भी अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। Thank you for watching. जय हिंद।